जम्मू कश्मीर के डोडा में आतंकियों के साथ मुठभेड़ हुई, जिसमें अधिकारी समेत पांच जवान शहीद हुए। अब इस मामले में सिक्योरिटी एजेंसियों ने कहा है कि आतंकी संगठन में कोई कश्मीरी नौजवान नहीं था। कश्मीर टाइगर्स ने पाकिस्तान के रिटायर्ड कमांडो को शामिल किया था। पाकिस्तान की ये सोची समझी रणनीति है। डोडा में आतंकियों के साथ मुठभेड़ में सेना के कैप्टन समेत पांच सुरक्षा बलों के जवान शहीद हुए। आतंकी संगठन jaish e mohammed के शैडो संगठन कश्मीर टाइगर्स ने इसकी जिम्मेदारी ली। सिक्योरिटी एजेंसियों का कहना है कि इसके पीछे पाकिस्तान की सोची समझी रणनीति काम कर रही है। एजेंसियों का कहना है कि दरअसल आतंकी संगठन jaish e mohammed के अंडर काम कर रहे कश्मीर टाइगर्स में कोई कश्मीरी नौजवान शामिल नहीं था, बल्कि इसमें सारे पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान के एस एस जी यानी स्पेशल सर्विसेज ग्रुप के रिटायर्ड कमांडो शामिल हैं, जो हमले के दौरान पॉइंट ब्लॉक जैसे निशाने को साधने में माहिर हैं। एक अधिकारी ने बताया कि कश्मीर टाइगर्स नाम रखने के पीछे पाकिस्तान और जैश की सोची समझी पश्चिमी देशों को ध्यान भटकाने की रणनीति है, जिसमें आतंकवादी संगठन का नाम इस्लामिक ना रखा जाए। दूसरा, जम्मू कश्मीर में जब कोई आतंकी हमला हो तो दुनिया को ये लगे कि भारत में लोकल स्तर पर बनाए गए संगठन के लोग हमला कर रहे हैं, पाकिस्तान नहीं। उन्होंने कहा कि असल में कश्मीर संगठन में कोई कश्मीरी है ही नहीं। अधिकारी ने बताया कि इस संगठन में जम्मू कश्मीर में लोकल स्तर पर कुछ लोग जरूर सपोर्ट कर रहे हैं, इसमें पाकिस्तानी लड़ाके भी शामिल हैं। इसमें पाकिस्तान के पंजाब राज्य के बहावलपुर और लश्कर के लिए जो लोग काम कर रहे हैं वो जवान शामिल हैं। बहावलपुर पाकिस्तान का दसवां सबसे बड़ा शहर है। सिक्योरिटी एजेंसियों का कहना है कि आने वाले समय में ये भी हो सकता है कि इसी तरह से इंग्लिश नाम पर और कोई आतंकी संगठन सामने आए। पाकिस्तान नहीं चाहता कि वो दुनिया में खासतौर पर पश्चिमी देशों के सामने आतंकवाद को बढ़ावा देने के रूप में एक्सपोज हो। यही वजह है कि पिछले कुछ सालों में खासतौर से जम्मू कश्मीर में जब से धारा तीन सौ सत्तर हटाई गई है, तब से ये हमले की जिम्मेदारी लेने में जैश और लश्कर को डायरेक्ट नाम ना सामने आए, इसलिए बाकी संगठन सामने आ रहे हैं। जिस तरह से आतंकी लगातार कभी रईसी तो कभी कटुआ तो कभी डोडा जैसे बड़े आतंकी हमलों को अंजाम दे रहे हैं, वैसे सामने आ रहा है कि ये पहाड़ी या घने इलाकों में छुपे हैं। इसे देखते हुए उनके खिलाफ भारत की सिक्योरिटी एजेंसियों को भी अपनी रणनीति बदल लेनी चाहिए, क्योंकि वो हमारे जवानों को आसानी से टारगेट कर पा रहे हैं। एजेंसियों को स्थानीय स्तर पर अपनी मुखबिरी का नेटवर्क को और अधिक मजबूत करना होगा, जिससे आतंकी जहां भी स्थानीय लोगों की मदद ले, वैसे ही भारतीय सिक्योरिटी एजेंसियों को इसकी भनक लग जाए, तब जाकर इनका सफाया हो पाएगा। एन बी टी ऑनलाइन की रिपोर्ट।